Hello students, welcome to MOS classes, आज हम 7th class Math and CERT के chapter no.4 की exercise 4.3 के question no.2 को solve करेंगे Second question में हमसे कहा गया है, solve the following equations इस question में हमें कुछ equations दी गई हैं और हमें उन equations को solve करना है A part में हमें ये equation दी गई है, 2 with bracket x plus 4 is equal to 12 और हमें इस equation को solve करना है, यानि के यहाँ पर हमें इस variable x की value find करनी है तो इसके solution में सबसे पहले हम इस equation को यहाँ पर as it is रिख लेंगे 2 with bracket x plus 4 is equal to 12 अब ध्यान से देखे students के ये 2 इस x के साथ भी multiply होगा और इस 4 के साथ भी multiply होगा जब आप positive 2 को positive x के साथ multiply करेंगे तो आपको मिलेगा positive 2x तो यहाँ पर आप लिखेंगे 2x और जब आप positive 2 को positive 4 के साथ multiply करेंगे तो आपको मिलेगा positive 8 तो यहाँ पर आप लिखेंगे plus 8 यह is equal to cosine यहाँ पर as it is आएगा और यह 12 भी यहाँ पर as it is रहेगा अब हमें तो x की value find करनी है तो 2x को यहाँ पर हम as it is रखेंगे is equal to cosine भी यहाँ पर as it is आएगा यह 12 भी अपनी जगा पर रहेगा और इस plus 8 को हम right hand side में ले जाएगे और जब हम plus 8 को right hand side में लेकर जाएगे तो यह plus 8 यहाँ पर आके minus 8 हो जाएगा अब यह 2x यहाँ पर as it is आजाएगा is equal to cosine भी as it is आएगा जब आप 12 में से minus करेंगे 8 को तो आपको मिलेगा 4 तो यहाँ पर आप लिखेंगे 4 अब यहाँ पर हमें x की value find करनी है तो यह x यहाँ पर as it is आजाएगा यह is equal to cosine भी as it is आएगा यह 4 भी अपनी जगा पर रहेगा और इस 2 को हम right hand side में लेकर आजाएगे अब देखिए 4 और 2 को आपस में solve किया जा सकता है क्योंकि यह दोनों numbers 2 की table में आते हैं तो हम इन दोनों numbers को 2 से काटेंगे देखिए 2 बन जा 2 और यहाँ पर देखिए 2 टू जा 4 तो जब हमने 4 को 2 से divide किया तो हमें मिला 2 अब यह x यहाँ पर as it is आ जाएगा यह is equal to cosine भी as it is आ जाएगा और यह 2 भी यहाँ पर as it is आ जाएगा तो x की value हमें मिल गई है 2 यानि कि हमने इस equation को solve कर लिया है b part में हमें यह equation दी गई है 3 with bracket n minus 5 is equal to 21 और हमें इस equation को solve करना है यानि कि हमें variable n की value find करनी है तो इसके solution में सबसे पहले हम इस equation को यहाँ पर as it is रिखेंगे 3 with bracket n minus 5 is equal to 21 अब यह 3 इस n के साथ भी multiply होगा और इस minus 5 के साथ भी multiply होगा जब आप positive 3 को positive n के साथ multiply करेंगे तो आपको मिलेगा positive 3n तो यहाँ पर आप लिखेंगे 3n और जब आप positive 3 को negative 5 के साथ multiply करेंगे तो आपको मिलेगा negative 15 तो यहाँ पर आप लिखेंगे minus 15 यह is equal to assign यहाँ पर as it is आएगा और यह 21 भी यहाँ पर as it is आएगा अब यह 3n यहाँ पर as it is रहेगा यह is equal to assign भी as it is आएगा यह 21 भी अपनी जगा पर रहेगा और इस minus 15 को हम right hand side में लेकर आजाएंगे और जब minus 15 right hand side में आएगा तो यहाँ पर आकर यह plus 15 हो जाएगा यह 3n यहाँ पर as it is आजाएगा यह is equal to assign भी as it is आएगा जब आप 21 और 15 को add करेंगे तो आपको मिलेगा 36 तो यहाँ पर आप लिखेंगे 36 तो आप हमें मिल गया है 3n is equal to 36 अब हमें तो n की value find करनी है तो n को यहाँ पर हम as it is रखेंगे is equal to का sign भी यहाँ पर as it is आएगा यह 36 भी अपनी जगा पर रहेगा और यह 3 यहाँ पर n के साथ multiply में है यह दोनों numbers 3 की table में आते हैं तो हम इन दोनों numbers को 3 से काटेंगे देखिए 3 बन जा 3 और यहाँ पर देखिए 3 बन जा 3 बचा 6, 3 टूजा 6 तो जब हमने 36 को 3 से divide किया तो हमें मिला 12 अब यह n यहाँ पर as it is आजाएगा यह is equal to का sign भी as it is आएगा और यह 12 भी यहाँ पर as it is आजाएगा तो n की value हमें मिल गई है 12 यानि के हमने इस equation को solve कर लिया है c पार्ट में हमें यह equation दी गई है 3 with bracket n minus 5 is equal to minus 21 और हमें इस equation को solve करना है यानि के हमें variable n की value find करनी है तो इसके solution में सबसे पहले हम इस equation को यहाँ पर as it is रिखरेंगे 3 with bracket n minus 5 is equal to minus 21 अब देखे students के यह 3 इस n के साथ भी multiply होगा और minus 5 के साथ भी multiply होगा जब आप positive 3 को positive n के साथ multiply करेंगे तो आपको मिलेगा positive 3n तो यहाँ पर आप लिखेंगे 3n और जब आप positive 3 को negative 5 के साथ multiply करेंगे तो आपको मिलेगा negative 15 तो यहाँ पर आप लिखेंगे minus 15 यह is equal to का साथ यहाँ पर as it is आएगा और यह minus 21 भी यहाँ पर as it is आजाएगा अब इस 3n को यहाँ पर हम as it is रखेंगे is equal to का साथ यहाँ पर as it is आएगा यह minus 21 भी अपनी जगा पर रहेगा और minus 15 को हम right hand side में लेकर आजाएंगे और जब हम minus 15 को right hand side में लेकर आएंगे तो यहाँ पर आकर यह plus 15 हो जाएगा अब यह 3N यहाँ पर as it is आजाएगा यह is equal to का sign भी as it is आएगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 21 negative है और 15 positive है तो आप 21 में से 15 को minus करेंगे तो आपको मिलेगा 6 और बड़ा number है 21 और 21 का sign negative है तो 6 का sign भी negative आएगा तो यहाँ पर आप लिखेंगे minus 6 अब हमें N की value find करनी है तो N को यहाँ पर हम as it is रखेंगे यह is equal to का sign भी as it is आएगा यह minus 6 भी अपनी जगा पर रहेगा और 3 यहाँ पर N के साथ multiply में है तो जब इस 3 को हम right hand side में लेकर आएगे तो यहाँ पर आकर यह 3 divide में आ जाएगा अब ध्यान से देखें students कि 6 और 3 को आपस में solve किया जा सकता है क्योंकि यह दोनो numbers 3 की table में आते हैं तो हम इन दोनो numbers को 3 से काटेंगे देखिए 3 बन जा 3 और यहाँ पर देखिए 3 टू जा 6 तो जब हमने minus 6 को 3 से divide किया तो हमें मिला minus 2 यह N यहाँ पर as it is आ जाएगा यह is equal to का sign भी as it is आएगा यहाँ पर बचा minus 2 तो यह minus 2 भी यहाँ पर as it is आ जाएगा तो N की value हमें मिल गई है minus 2 यानि के हमने इस equation को solve कर लिया है D part में हमें यह equation दी गई है minus 4 with bracket 2 plus x is equal to 8 और हमें इस equation को solve करना है यानि के हमें variable x की value find करनी है तो इसके solution में सबसे पहले हम इस equation को यहाँ पर as it is रिखेंगे minus 4 with bracket 2 plus x is equal to 8 अब देखे students कि यह minus 4 इस 2 के साथ भी multiply होगा और x के साथ भी multiply होगा जब आप negative 4 को positive 2 के साथ multiply करेंगे तो आपको मिलेगा negative 8 तो यहाँ पर आप लिखेंगे minus 8 और जब आप negative 4 को positive x के साथ multiply करेंगे तो आपको मिलेगा negative 4 x तो यहाँ पर आप लिखेंगे minus 4 x यह is equal to का साइन यहाँ पर as it is आएगा और यह 8 भी यहाँ पर as it is आएगा याद रखेंगा students कि जब आप negative और positive को multiply करते हैं तो answer negative आता है अब यह minus 4 x यहाँ पर as it is आएगा यह is equal to का साइन भी as it is आएगा यह 8 भी अपनी जगह पर रहेगा और इस minus 8 को जब हम right hand side में लेकर आएगे तो यहाँ पर आकर यह plus 8 हो जाएगा अब यह minus 4 x यहाँ पर as it is आजाएगा यह is equal to का साइन भी as it is आएगा और जब आप 8 और 8 को plus करेंगे तो आपको मिलेगा 16 तो यहाँ पर आप लिखेंगे 16 अब हमें तो x की value find करनी है तो x को यहाँ पर हम as it is रखेंगे यह is equal to का साइन भी as it is आएगा यह 16 भी अपनी जगह पर रहेगा और minus 4 यहाँ पर x के साथ multiply में है तो जब इस minus 4 को हम right hand side में लेकर आएंगे तो यहाँ पर आकर यह divide में आ जाएगा अब देखें students कि 16 और 4 को आपस में sold किया जा सकता है क्योंकि यह दोनो numbers 2 की table में भी आते हैं और 4 की table में भी आते हैं तो आप इन दोनो numbers को 2 से भी काट सकते हैं और 4 से भी काट सकते हैं हम इन दोनो numbers को 4 से काटेंगे देखिए 4 बन जा 4 और यहाँ पर देखिए 4 फोर जा 16 और यहाँ पर denominator में जो यह negative sign है यह negative sign इस 4 के साथ आ जाएगा यानि के जब हमने 16 को divide किया minus 4 से तो हमें मिला minus 4 तो यहाँ पर हम लिखेंगे x is equal to minus 4 तो x की value हमें मिल गई है minus 4 यानि के हमने इस equation को solve कर लिया है यह पार्ट में हमें यह equation दे गई है 4 with bracket 2 minus x is equal to 8 और हमें इस equation को solve करना है यानि के हमें variable x की value find करनी है तो इसके solution में सबसे पहले हम इस equation को यहाँ पर as it is रिखेंगे 4 with bracket 2 minus x is equal to 8 अब यह 4 इस 2 के साथ भी multiply होगा और minus x के साथ भी multiply होगा जब आप positive 4 को positive 2 के साथ multiply करेंगे तो आपको मिलेगा positive 8 तो यहाँ पर आप रिखेंगे 8 और जब आप positive 4 को negative x के साथ multiply करेंगे तो आपको मिलेगा negative 4 x तो यहाँ पर आप लिखेंगे minus 4 x यह is equal to sign यहाँ पर as it is आएगा और यह 8 भी यहाँ पर as it is आएगा यह minus 4 x यहाँ पर as it is आजाएगा यह is equal to sign भी as it is आएगा यह 8 भी अपनी जगा पर रहेगा और जब हम positive 8 को right hand side में लेकर आएगे तो यहाँ पर आकर यह negative 8 हो जाएगा अब यह minus 4 x यहाँ पर as it is आएगा यह is equal to sign भी as it is आएगा और जब आप 8 में से minus करेंगे 8 को तो आपको मिलेगा 0 तो यहाँ पर आप लिखेंगे 0 अब हमें तो x की value find करनी है तो x को यहाँ पर हम as it is रिखेंगे यह is equal to sign भी as it is आएगा यह 0 भी अपनी जगा पर रहेगा और minus 4 यहाँ पर x के साथ multiply में है तो जब इस minus 4 को हम right hand side में लेकर आएगे तो यहाँ पर आकर यह divide में आ जाएगा अब यह x यहाँ पर as it is आएगा और यह is equal to का sign भी यहाँ पर as it is आएगा याद रखेगा students कि अगर आप 0 को किसी भी number से divide करते है तो answer 0 ही आता है तो जब आप 0 को minus 4 से divide करेंगे तो answer आएगा 0 तो यहाँ पर आप लिखेंगे 0 तो x की value हमें मिल गई है 0 यानि के हमने इस equation को solve कर लिया है I hope students आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे like, share और subscribe कीजिए Thank you